हाँ जी नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट शत्रुघ्न और चलिए शुरू करते हैं आज के बेहतरीन क्वेश्चन। देखते हैं आपके एग्जाम में क्या क्या आ सकता है। और आपने देखा होगा ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। जिन भी बच्चों ने प्रीवियस लेक्चर्स देखे होंगे वो देख पा रहे होंगे कि सेम हूबहू क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं, इससे एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं आ रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का बेहतरीन सेगमेंट, देखते हैं कि आपके एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है, Rajasekhar and Jina Prabha Suri were patronised by which of the sultan of Delhi Sultanate. आपको बताना है राजशेखर एवं जिन प्रभा सूरी जैसे जैन विद्वानों को किस सुल्तान ने राजकीय संरक्षण दिया। तो आप देखोगे कि अगर राजशेखर व जन जैन प्रभा सूरी की मैं बात करूं, किसकी बात करूं, राजशेखर व जैन प्रभा सूरी की मैं बात करूं, तो ये किसके दरबार में थे? They are into the court of Muhammad bin Tughlaq. किसके दरबार में थे? मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में थे। तो जिसने भी आंसर क्या लगाया, ऑप्शन सी लगाया है, वो बिल्कुल आपके सही है। तो आंसर क्या था? ऑप्शन सी इसका सही उत्तर था। दूसरा अगर मैं बात करूं, ठीक है, और क्या आ सकता है, तो आपने एक नाम सुना होगा, किसका? इबन बतूता। इबन बतूता का नाम सुना होगा, ठीक है, जो कि मोरक्को से आया था। कहाँ से आया था? मोरक्को से आया था, ठीक है। ये भी किसके दरबार में आया था? ये भी मोहम्मद बिन तुगलक के, बिन तुगलक के दरबार में आया था। ये भी पूछा जाता है। इसकी फेमस किताब कौन सी है? रहला। रहला इसकी फेमस किताब है जिसमें मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में जानकारी मिलती है। और इसने मोहम्मद बिन तुगलक को, मोहम्मद बिन तुगलक को क्या कहा है? एक वाइज किंग, यानी बुद्धिमान, बुद्धिमान राजा कहा है। वैसे मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, पागल, ठीक है, आदर्श, इल आइडियलिस्ट, इसके बाद आप कह सकते हो, ठीक है, सनकी, रक्त पिपासु, इन सभी उपाधियों से, ठीक है, किसे, तो मोहम्मद बिन तुगलक को, ठीक है, सम्मानित किया जाता है या लोग नाम लेते हैं। अगर मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड की बात करूं तो इसका कार्यकाल 1325 से लेके 1351 तक ये गद्दी पे था। तो 1325 से लेके 1351 तक मोहम्मद बिन तुगलक गद्दी पे थे। और गयासुद्दीन तुगलक, जिसे गाजी मलिक, गाजी मलिक के नाम से भी जाना जाता है। इसने 1321 में इस तुगलक वंश की, तुगलक वंश की स्थापना की थी। क्या की थी? इस तुगलक वंश की स्थापना की थी। ये भी आपको याद रखना है, ये भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो क्वेश्चन क्या था, राजशेखर जिन प्रभा सूरी किसके दरबार में थे? तो ये आपके मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में थे। तो जिसने भी आंसर क्या दिया ऑप्शन सी, वो बिल्कुल आपके सही है। अगला क्वेश्चन, विच मुस्लिम रूलर, ठीक है, which Muslim ruler has figure the goddess Lakshmi on the coin. तो आप देखोगे कि जो गढ़वाल शासक थे, कौन थे आपके? गढ़वाल जो शासक थे, ठीक है, जिसमें आपने जयचंद का नाम सुना होगा। किसका? जयचंद का नाम सुना होगा। इन शासकों के सिक्कों पे, ठीक है, सिक्कों पे किसकी लक्ष्मी मूर्ति थी? माता लक्ष्मी जी की मूर्ति थी। किसकी? लक्ष्मी जी की फोटो बनी हुई थी। तो मोहम्मद गौरी ने जब ये फोटो देखी तो गौरी समझ गया कि ये जो माता है ये किसकी? संपदा या धन की देवी है, धन की देवी है। इसीलिए गौरी ने भी अपने सिक्कों पे लक्ष्मी माता की फोटो रखी। किसकी फोटो रखी? लक्ष्मी माता की। किसने? तो ये था आपका मोहम्मद गौरी। तो मैं मोहम्मद गौरी, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। इसके अलावा गौरी को आप क्यों याद करते हो? तो आप तराइन के दो युद्ध के लिए याद करते हो। बैटल ऑफ तराइन आपने सुना होगा, एक ग्यारह सौ इक्यानवे, एक ग्यारह सौ बानवे, किसके साथ? तो पृथ्वी राज चौहान के साथ, ये याद करते हो। इसके अलावा आपको याद होगा एक और युद्ध, ठीक है, कौन सा? 1194 बैटल ऑफ चंदावर, चंदावर का युद्ध है। किसका युद्ध है आपका? चंदावर का युद्ध है। किसके खिलाफ? जयचंद के खिलाफ। किसके खिलाफ? जयचंद के खिलाफ। तो ये भी आपको याद रखना है 1194। इसके अलावा आप याद रखोगे 1178 कौन सा युद्ध है आपका? तो ये आपका कायदारा का युद्ध, कायदारा का युद्ध, ठीक है। और ये भीम फर्स्ट के सेकंड के खिलाफ था और इनकी माता का नाम था नायिका देवी। तो ये गौरी से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके जो आपको याद रखना है। और गौरी की बात है तो पृथ्वीराज चौहान की बात आएगी, और पृथ्वीराज चौहान के मित्र थे कवि चंद्र बरदाई।
कौन थे आपके? कवि चंद्र बरदाई, जिन्होंने कौन सी किताब लिखी थी? पृथ्वी राज रासो लिखी थी। तो ये भी आपको याद रखना, ये कुछ फेमस चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम में पूछी जाती। तो आंसर क्या था? जिसने भी आंसर दिया ऑप्शन ए, वो बिल्कुल आपके सही है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। चलिए अगले क्वेश्चन की बारी। Ravi Kirti the author of the Aihole Prashasti, ठीक है, Prashasti was the court poet of which Chalukya ruler. तो आपको बताना है कि ऐहोल प्रशस्ति के रचयिता रवि कीर्ति किस चालुक्य वंश के दरबारी कवि थे, किस चालुक्य राजा के। तो आप देखोगे चालुक्य वंश की स्थापना पुलकेशिन फर्स्ट ने की थी। किसने की थी? ये तो संस्थापक आपके पुलकेशिन फर्स्ट, और पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल प्रशस्ति है। ऐहोल प्रशस्ति किसका आपका? तो ये पुलकेशिन द्वितीय का है। और किसने लिखा है? रवि कीर्ति ने लिखा है। किसने लिखा आपका? रवि कीर्ति ने ये आपका प्रशस्ति आपका लिखा है रवि कीर्ति। तो आंसर क्या देते आप? पुलकेशिन द्वितीय। क्या आंसर देते? पुलकेशिन द्वितीय। और इस प्रशस्ति पर पुलकेशिन द्वितीय ने किसे हराया, किसका वर्णन है? तो पुलकेशिन द्वितीय ने, पुलकेशिन द्वितीय ने नर्मदा, नर्मदा नदी के तट पर, तट पर वर्धन वंश के राजा, किसके? वर्धन वंश के राजा हर्षवर्धन को, हर्षवर्धन को हराया था। तो पुलकेशिन सेकंड डिफीटेड, ठीक है, Harshavardhana who belongs to the Vardhan dynasty. तो किसका जिक्र है आपका? तो इस ऐहोल प्रशस्ति पर इस युद्ध का आपका वर्णन है, उसकी जानकारी हमें मिलती है। तो जिसने भी आंसर क्या दिया, पुलकेशिन सेकंड, ऑप्शन बी, वो बिल्कुल आपके सही है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही उत्तर क्या था? तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही उत्तर था आपका पुलकेशिन द्वितीय। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर था। ठीक है, चालुक्यों की राजधानी क्या थी, ये भी एग्जाम में आ जाता है, तो याद रखेंगे। ये जो चालुक्य हैं इनकी राजधानी वातापी या बादामी थी। कौन सी थी आपकी? वातापी या बादामी थी। तो जिसने भी आंसर क्या दिया, ऑप्शन बी दिया है, वो बिल्कुल आपके सही है। अगला question, the most prolific king of the Chola dynasty who conquered Sri Lanka was. आपको बताना है श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? Rajaraja first, Rajendra first, Rajendra second या विक्रम चोल। चलिए अगर मैं बात करूं चोल वंश की, चोल वंश की स्थापना किसने की थी? विजालय ने की थी। ये भी एग्जाम में बहुत आता है।
किसने की थी? विजयालय ने 850 एडी के आसपास। किसके? 850। और उसके बाद 985 से लेके 985 से लेके 1014 एडी तक आपका शासन किया राज राजा फर्स्ट ने शासन किया। और नौ सौ तिरानवे एडी में इन्होंने साइलोन जीत लिया। क्या जीत लिया? साइलोन जीत लिया। किसने? राज राज फर्स्ट ने। राजराज फर्स्ट और किसके लिए फेमस है? तो आपने बृहदेश्वर, बृहदेश्वर महादेव मंदिर का नाम सुना होगा। महादेव मंदिर जो भोलेनाथ को समर्पित है, ठीक है। इसका निर्माण तंजौर में, वो भी किसने किया था? राजराज फर्स्ट के द्वारा हुआ था। तो जिसने भी आंसर क्या दिया, Raj Raja A, option A answer लगाया है, वो बिल्कुल आपके सही है। तो चोला किंग ने चौदह कब नौ सौ तिरानवे एडी में श्रीलंका या साइलोन पे कब्जा कर लिया था, तो वो राजा थे आपके राजराजा फर्स्ट, ठीक है। तो आंसर क्या देते? ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होता। I hope इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो आंसर क्या लगाते? ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। अगला क्वेश्चन, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता है? अकबर को, शाहजहां को, जहांगीर को या औरंगजेब को? आलमगीर। केवल आलमगीर ही नहीं, जिंदा पीर, कौन सा? जिंदा पीर, ठीक है, आलमगीर, आलमगीर ये उपाधि किसी को है? तो ये उपाधि औरंगजेब को है। किसे? आपके औरंगजेब को ये उपाधि है। औरंगजेब का टाइम पीरियड 1658 से लेके 1707 तक का टाइम पीरियड है, ठीक है। एक और क्वेश्चन आता है कि सबसे लंबे समय तक, सबसे लंबे समय तक शासन किसी बादशाह ने किया मुगलों में, किसमें? मुगलों में, तो वो आपका औरंगजेब था। कौन था? औरंगजेब। इसके बाद ये दो बार गद्दी पर बैठा है। एक तो सोलह सौ अट्ठावन में और दूसरा सोलह सौ उनसठ में। तो दो बार किसी का राज्याभिषेक हुआ है, दो बार किसी का राज्याभिषेक हुआ है, तो वो भी कौन है आपका? औरंगजेब है। इसके अलावा आपको सोलह सौ पिछहत्तर याद रखना है। सोलह सौ पिछहत्तर में क्या हुआ था? तो सिखों के नौवे गुरु, सिखों के नौवे गुरु गुरु तेग बहादुर बहादुर की इसने हत्या करवा दी थी। क्या करा दी थी? गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी। इसके बाद आपको सोलह सौ बहत्तर का नारनौल के सतनामियों का विद्रोह भी याद रखना है। ये भी किसके टाइम का है? औरंगजेब के टाइम पे है। अगर स्थापत्य कला, स्थापत्य कला की बात करें तो लाहौर की बादशाही मस्जिद, बादशाही मस्जिद या दिल्ली के लाल किले में, दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद, मोती मस्जिद, ठीक है, या बीबी का मकबरा जिसे दक्षिण भारत का ताजमहल कहा जाता है। इन सब का निर्माण किसने किया है? तो इन सब का निर्माण औरंगजेब के टाइम का है। तो ये भी आप याद रखेंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलिए अगले क्वेश्चन की बारी। आपका अगला क्वेश्चन है, in which viceroyalty the women's university at Pune founded. आपको बताना है महिला विश्वविद्यालय पुणे में किस वायसराय के टाइम पे आपका स्थापित हुआ था। या आपसे पूछ ले बीएचयू, ठीक है, बनारस, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय पूछ ले, ठीक है, तो इसकी भी स्थापना आपका 1915 का है और वुमेन्स यूनिवर्सिटी की स्थापना 1916 का है। किसका है? 1916 का है। तो आप देखोगे 1916 में लॉर्ड चेम्सफोर्ड क्या थे? भारत के वायसराय थे। 1916 से लेके आपका 21 तक। तो इनके टाइम पे ये सारी घटनाएं घटित हुई हैं। तो आंसर क्या देते आप? आंसर देते चेम्सफोर्ड। ठीक है, लॉर्ड कर्जन का टाइम कब से कब तक है? तो लॉर्ड कर्जन का आपने 1899 से लेके 1905 तक देखा होगा और चेम्सफोर्ड का टाइम पीरियड 1916 से लेके 21 तक था। तो आंसर क्या देते? चेम्सफोर्ड। फिर 1919 का आपको एक्ट याद होगा, ठीक है, जिसे मॉन्टेग्यू फोर्ड रिफॉर्म के नाम से आप जानते हो। तो मॉन्टेग्यू क्या थे? भारत सेक्रेटरी, भारत सचिव थे। अगर ये भी याद था तो भी आप कर सकते थे, और ये भारत के वायसराय थे। ठीक है, क्या थे आपके वायसराय। तो जिसने भी आंसर क्या दिया, जिसने भी आंसर दिया ऑप्शन ए, वो बिल्कुल आपके सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या था? ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी। चले आगे अगले क्वेश्चन पे आइए। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not a member of the solar system. तो आपको बताना है सौर परिवार का कौन सा सदस्य नहीं है। तो आपने देखा होगा सौर परिवार के सदस्य में कौन आते हैं? तो सौर परिवार के पापा कौन? सूर्य। सूर्य के बाद ग्रहों की बारी आती है, ग्रहों के बाद क्षुद्र ग्रहों की बारी आती है, इनके बाद धूमकेतु, धूमकेतु की बारी आती है, जिसने आपने हैली धूमकेतु का नाम सुना होगा, जो अब कब देखी गई थी? तो 1986 के आसपास देखी गई थी और 75-76 साल बाद इसका दोबारा से देखा जाना है। कितना? 75-76 साल बाद। तो ये आपने देखा होगा। ठीक, अगर कॉन्स्टलेशन की बात करें, कॉन्स्टलेशन ये क्या होता है? ये होता है तारों का समूह, ग्रुप ऑफ स्टार।
ग्रुप ऑफ स्टार होता है। तो जाहिर सी बात है जो कॉन्स्टलेशन है, जो ग्रुप ऑफ स्टार है, वो किस में नहीं आएगा? तो ये ग्रुप ऑफ स्टार आपके सौर परिवार में नहीं आएगा। कुछ एग्जाम्पल लिखेंगे आप, जैसे ओरियन का नाम सुना होगा, ओरियन, ग्रेट हंटर, ठीक है, किसका? ग्रेट हंटर। इसके अलावा आपने सुना होगा लियो, लायन, ये सब, ये किसके एग्जाम्पल है? ये सब आपके नक्षत्र कॉन्स्टेलेशन है। तो आप क्या कहोगे, ये आपके सोलर सिस्टम के पार्ट, तारों का तो इनका तो अपना होगा, सोलर सिस्टम के पार्ट नहीं है। बात समझ में आई? तो आंसर क्या देते आप? कहते सर नक्षत्र या कॉन्स्टेलेशन, ऑप्शन सी आपके क्या नहीं है, तो ये आपके सौर परिवार के हिस्से नहीं है। तो सौर परिवार में ऊर्जा का स्रोत क्या है? सौर परिवार में ऊर्जा का स्रोत, अल्टीमेट जो स्रोत होता है वो आपका सूर्य होता है। क्या होता है? सूर्य। तो जिसने भी आंसर क्या दिया, ऑप्शन सी दिया, वो बिल्कुल आपके सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की बारी, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि आपके स्क्रीन पे अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, the properties of eka aluminium predicted by the Mendeleev are the same as the property of the later discovered element. ठीक है, तो जाहिर सी बात है एका एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम तो होना नहीं चाहिए, एल्यूमिनियम तो होना नहीं चाहिए। तो एका एल्यूमिनियम की अगर बात करोगे तो ये एका एल्यूमिनियम वो कौन है आपका? वो है गैलियम। कौन है आपका? गैलियम। अगर एका बोरोन की बात करें तो वो आपका स्कैंडियम। अगर एका सिलिकॉन की बात करें, किसकी बात करें? अगर सिलिकॉन की बात करें तो वो क्या कहलाएगा आपका? जर्मेनियम कहलाएगा। क्या कहलाएगा? जर्मेनियम। तो एका सिलिकॉन जर्मेनियम होता है, एका स्कैंडेनियम आपका बोरोन, और गैलियम एका एल्यूमिनियम है। यानी जो स्कैंडेनियम है वो आपका बोरोन की तरह प्रॉपर्टी शो करेगा, जर्मेनियम आपका सिलिकॉन की तरह करेगा, गैलियम आपके एल्यूमिनियम की तरह प्रॉपर्टी सॉल्व करेगा। और ये किसने दिया था? मेंडलीव्स ने। किसने दिया था? मेंडलीव। जो मेंडलीव्स का पीरियोडिक टेबल था, ये किस पर बेस्ड था? तो ये आपके इंक्रीजिंग एटॉमिक मास पर बेस्ड था, यानी परमाणु के बढ़ते हुए द्रव्यमान, किस पे? परमाणु के बढ़ते द्रव्यमान पे। मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, मॉडर्न जो पीरियोडिक टेबल है वो आपके हेनरी मोजले के द्वारा है। किसके द्वारा है? हेनरी मोजले के द्वारा है। और ये आपका इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर पर बेस्ड है। किस पे? आपका इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर पे आपका बेस्ड है। तो आंसर क्या था इस क्वेश्चन का? आंसर था ऑप्शन सी, एक का एल्यूमिनियम गैलियम है। कौन सा आपका? गैलियम है। जिसने भी आंसर क्या दिया, ऑप्शन सी दिया, वो बिल्कुल आपके सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की बारी। Breathing is control by which of the part of the brain. आपको बताना है कि जो ब्रीदिंग है या रेस्पिरेटरी सिस्टम है, ये ब्रेन का कौन सा हिस्सा कंट्रोल करता है। तो मस्तिष्क के किस भाग के द्वारा श्वसन की प्रक्रिया आपके नियंत्रित होती है? सेरिब्रम, सेरिबलम, हाइपोथैलेमस या मेडुला ऑब्लांगेटा। तो बताइए कि कौन सा हिस्सा, ठीक है, आपका रेस्पिरेशन को कंट्रोल करता है। अगर मैं सेरिब्रम की बात करूं तो ये क्या करता है? सेरिब्रम रेगुलेट टेम्परेचर, यानी तापमान को नियंत्रित करता है। किसे करता है? तापमान को नियंत्रित करता है। अगर सेरिबलम की बात करें, किसकी बात करें? सेरिबलम, तो जितने भी आपके वॉलंटरी मसल्स होते हैं उन्हें रेगुलेट करने का काम कौन करता है? सेरिबलम करता है। हाइपोथैलेमस, भूख लगी है, भूख यानी हंगर, भूख, प्यास, इन सबको रेगुलेट करता है। तो बच्चा कौन सा? मेडुला ऑब्लांगेटा, ये आपके श्वसन, श्वसन या रेस्पिरेटरी ब्रीदिंग को कंट्रोल करता है।
किसे कंट्रोल करता है? ब्रीदिंग को कंट्रोल करता है। तो जिसने लिखा मेडुलम ऑब्लांगाटा, ऑप्शन डी, क्या लिखा? ऑप्शन डी, वो बिल्कुल आपके सही है। बात समझ में आई? तो आंसर क्या था? ऑप्शन डी इसका सही आंसर था। चले अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, you are given three medium A B C, ठीक है। तो ए का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.33 है, बी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.65 है, सी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.46 है, ठीक है। तो आप देखोगे जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इंडेक्स क्या होता है, speed of the light in vacuum, speed of the light in medium, ये तो निकल के आता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू, ठीक। तो जाहिर सी बात है जितना आपका मीडियम, मीडियम क्या होगा, रेयरर होगा, यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, उतनी ज़्यादा स्पीड ऑफ लाइट होगी। क्या होगी, उतनी ज़्यादा स्पीड ऑफ लाइट होगी। तो स्पीड ऑफ लाइट किसमें ज़्यादा होगा, तो पहले वाले मीडियम में सबसे ज़्यादा होगा, उसके बाद सी में होगा, उसके बाद आपका बी में होगा, ठीक है। अगर साउंड की बात करता, किसकी बात करता, साउंड, ध्वनि की बात करता, तो यह उल्टा हो जाता। जितना आपका डेंसर मीडियम होगा, क्या होगा, जितना आपका डेंसर मीडियम होगा उतनी ज़्यादा ध्वनि की गति तेज होगी। तो अगर ध्वनि की बात करता तो सबसे ज़्यादा बी में होता, उसके बाद सी में होता, उसके बाद ए में होता। तो यहाँ क्या पूछा था, यहाँ पूछा था प्रकाश की गति, किसकी पूछी थी, प्रकाश की गति। तो प्रकाश सबसे तेज ए में चलेगा, किसमें चलेगा, ए में चलेगा। फॉर एग्जाम्पल वैक्यूम में प्रकाश की गति तेज होती है, ठीक है, पानी में कम हो जाएगी, शीशे में और कम हो जाएगी। तो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज़्यादा, वहाँ पे उतनी कम प्रकाश की गति होगी। तो आंसर क्या देते कि जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है वहाँ पे प्रकाश की गति ज़्यादा है। तो आंसर क्या था, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। चलिए आगे, बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
To get two ohm resistance, ठीक है, using only six ohm resistor the number of them required. तो देखो अगर टू ओम रेसिस्टर्स अगर प्राप्त करना है, ठीक है, और छः ओम के रेसिस्टर्स आपको गिवन है, तो जाहिर सी बात है आपके दिमाग में पहले आना चाहिए या इसे पैरेलल में अरेंज करेंगे या सीरीज में। तो अगर आप सीरीज में देखोगे तो सीरीज वाला कंसेप्ट ये होता है, अगर मैं सीरीज में लूँगा, ठीक है, मान लो छः ओम लिया, छः ओम लिया, या अभी छोड़ दो, इसे छोड़ दो, तो यही तो कितने हो गए, बारह ओम हो गए। कितने हो गए, बारह ओम। छः ओम और ले लेता तो ये कितना था, बारह छः अट्ठारह ओम। तो उस कंडीशन में क्या सीरीज में रेसिस्टर्स जुड़ के आपको इसका रिजल्टेंट क्या आ रहा है, दो ओम आ रहा है, आपको नहीं सर ये तो बढ़ रहा है। तो आप क्या करोगे, आप इन्हीं रेसिस्टर्स को आप किस में जोड़ दीजिए, तो आप इन्हीं रेसिस्टर्स को पैरेलल में जोड़ दीजिए। किस में जोड़ दीजिए, पैरेलल में, ठीक है। आपको यहाँ कैसे, तो ये भी सिक्स ओम है, ये भी सिक्स ओम है, ये भी सिक्स ओम है। पैरेलल में क्या होता है, R equals to R equivalent equals to R one upon R two upon R three, ये पढ़ा होगा आपने, ठीक है। तो R equivalent equals to one by six, one by six, one by six, कितना हो गया, थ्री बाई सिक्स हो गया, ठीक, यानी वन बाई टू आ गया कि नहीं आ गया। अब one upon R equivalent equals to one by two, तो आप क्या कहोगे, R equivalent equals to two ohm. तो किस में जोड़ा आपने, पैरेलल में जोड़ा, समानांतर, और कितने जोड़े, तीन जोड़े। कितने जोड़े, तीन जोड़े। तो आंसर क्या होता, तीन। क्या होता, ऑप्शन बी तीन। तो जिसने भी आंसर क्या दिया कि तीन, आपको क्या करना पड़ेंगे, छह ओम के रेसिस्टर्स अगर आप पैरेलल में जोड़ दोगे तो वो दो ओम में कन्वर्ट हो जाएंगे। क्यों होता है ऐसा, क्योंकि आपने पढ़ा होगा इसके अक्रॉस क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस आपका सेम होगा, करंट अलग अलग, I one I two I three, current क्या हो जाएगा, अलग अलग हो जाएगा। तो आपने पढ़ा होगा I equal to I one plus I two plus I three, V तो सबका सेम है, V upon R equivalent equal to V upon R one, V upon R two, V upon R three. तो V से V कैंसिल आउट हो जाता है, यहाँ से फॉर्मूला आ जाता है R equivalent equals to one upon R one, one upon R two, one upon R three. बात समझ में आई? और इसमें क्या होगा, करंट आपका सेम होगा, V डिफरेंस होगा, ठीक है। तो V equals to V one, V two, V three, V one plus V two plus V three. तो I R equals to I R one plus I R two plus I R three. I common ले लो, कट जाएगा, तो यहाँ निकल के आ जाता है R equivalent equals to R one plus R two plus R three. ये सीरीज का फॉर्मूला हो गया, ये आपका पैरेलल का फॉर्मूला हो गया। बात समझ में आई कि नहीं आई? बात समझ में आई कि सीरीज में I कांस्टेंट रहेगा सबके अक्रॉस, पैरेलल में V आपका कांस्टेंट रहेगा सबके अक्रॉस। चलिए अगला question, Who was named Journalist of the Year in Red Ink Award for the Excellence in Journalism 2021? ठीक है, तो 2021 जब खत्म हो रहा था तो उस टाइम पे आपका Red Ink Awards for Excellence in Journalism दिया गया। आपको बताना है कि जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर के नाम से किसे सम्मानित किया गया? दानिश सिद्दीकी, फे डिसूजा, प्रेम शंकर शाह या सौरभ शुक्ला। तो आपको याद हो रहा होगा उस टाइम पे दानिश सिद्दीकी की अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में तालिबान के आक्रमण में क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। और दानिश सिद्दीकी को, ठीक है, जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया था। और ये उस टाइम के तत्कालीन जो मुख्य न्यायाधीश थे वो थे एन वी रमन्ना फोर्टी एट्थ, उन्होंने क्या किया था? सम्मानित किया था। प्रेम शंकर झा को life time achievement award, life time achievement award से सम्मानित किया गया था। तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला था? तो प्रेम शंकर झा को मिला था आपका लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। ठीक है, तो जिसने भी आंसर क्या दिया, दानिश सिद्दीकी ऑप्शन ए, क्या दिया? दानिश सिद्दीकी ऑप्शन ए, वो बिल्कुल आपके सही है। क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो कि फोर्टी नाइन्थ सीजेआई भारत के कौन है या कौन होंगे? हाँ जी, फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, ठीक है, कि forty nine chief justice of India कौन आपके होंगे। चलिए अगला question, PM Narendra Modi will lay the foundation stone of Major Dhyanchand Sports University in which city? तो पीएम नरेंद्र मोदी किस शहर में मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखेंगे? कानपुर में, मेरठ में, भोपाल में या आपका रांची में? ये भी आपका, ठीक है, आ, दिसंबर 2021 का करंट अफेयर है आपका, 2021 का करंट अफेयर है, ठीक है, लास्ट दिनों में। तो आप देखोगे कि ये जो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है, ये जो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बन रही है, इसके लिए सरकार ने कितना 700 करोड़ खर्च करने का लक्ष्य रखा है। कितना रखा है? 700 करोड़। और ये सरधना, सरधना कस्बा है, ठीक है, कहाँ पे? मेरठ जिले में। कहाँ पे? मेरठ जिले में, जहाँ पे इसकी आधारशिला रखी जाएगी। तो आंसर क्या था? इसका आंसर था ऑप्शन बी। क्या था? Option B Meerut. तो जिसने भी आंसर दिया मेरठ, वो बिल्कुल सही है। और गांव की बात करें, यूपी के लिए जरूरी है, सालवा और काली गांव के नाम है जहां पे ये आपका बन रहा है, ठीक। और मेजर ध्यानचंद के नाम पे ही 2021 में राजीव गांधी खेल रत्न, खेल रत्न का नाम परिवर्तित करके ध्यान मेजर ध्यानचंद खेल रत्न रख दिया गया है। क्या रख दिया गया? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, जिसके तहत, जिसके तहत कितना पैसा मिलता है? रुपीस 25 लाख कैश प्राइज मिलता है। कितना मिलता है? 25 लाख रुपए कैश प्राइज मिलता है। तो जिसने भी आंसर क्या दिया था ऑप्शन बी मेरठ, तो वो बिल्कुल आपके सही थे। तो क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर क्या था? Option B. चलिए आगे, चलिए अगला question, China has claimed which Indian state as a southern Tibet. तो चीन ने किस भारतीय राज्य को दक्षिण तिब्बत के रूप में दावा किया? अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम या आपका मिजोरम? हाँ जी बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो चीन ने भारत के किस क्षेत्र को दक्षिण तिब्बत कहता है? ठीक है, तो आपने मैकमोहन रेखा सुनी होगी, मैक मोहन रेखा सुनी होगी, जिसका निर्धारण, जिसका निर्धारण 1914 में किया गया था। ठीक है, कब किया गया था? 1914 में। और चीन इस रेखा को नहीं मानता, चीन इस रेखा को नहीं मानता, लेकिन हम तो मानते हैं, हम तो मानते हैं। तो आप देखोगे ये जो मैकमोहन रेखा है ये तिब्बत जिस पे चीन ने कब्जा मार लिया है और अरुणाचल प्रदेश के बीच में है।
किसके बीच में है? अरुणाचल प्रदेश के बीच में है। तो जाहिर सी बात है अरुणाचल प्रदेश को ही, अरुणाचल प्रदेश को ही चीन क्या बोलता है? ये साउथ तिब्बत है। क्या आपका? साउथ तिब्बत है। ठीक है, क्या बोलते हैं? साउथ तिब्बत। तो आंसर क्या देते? अरुणाचल प्रदेश। क्या देते? अरुणाचल प्रदेश। मिजोरम तो किसी हालत में ना होता, ठीक है, क्योंकि मिजोरम की सीमा तो आपकी चीन से लगती ही नहीं है। ठीक है, तो बच्चे सिक्किम, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, तो आंसर क्या था? अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश जिसने भी आंसर क्या लिखा? ऑप्शन ए। क्या लिखा? ऑप्शन ए, वो बिल्कुल आपके सही है। चले आगे, बहुत बढ़िया। अब आ जाइए, under which type of natural hazard to blizzards come. अगर मैं बात करूं बिलजार्ड्स की, किस प्रकार के प्राकृतिक खतरों के अंतर्गत आता है? एटमॉस्फेरिक आएगा, एक्वेटिक आएगा, टेरेस्ट्रियल आएगा या आपका बायोलॉजिकल आएगा? जैविक है, स्थलीय है, जलीय है या वायुमंडलीय है? तो पहले तो मुझे पता होना चाहिए बिलजर्ड्स है क्या। अगर मैं बात करूं बिलजर्ड्स आपका लोकल विंड है, क्या है? स्थानीय हवा है जो कि आपकी बहुत ठंडी बर्फीली हवा होती है। कौन सी? बर्फीली, <coughs> सॉरी, कौन सी हवा आपकी? ठंडी बर्फीली हवा होती है। ठीक है, इसे साइबेरिया के क्षेत्र में, साइबेरिया के क्षेत्र में आप बुरान, बुरान के नाम से भी जानते हो, या ये नॉर्दर के नाम से भी जानी जाती है, पुरगा, अलग अलग क्षेत्रों में इसके अलग अलग नाम पड़ेंगे। तो जाहिर सी बात है, अगर मैं हवा की बात करूं, हवा, ठीक है, इसमें आपकी स्थायी परमानेंट विंड्स, सीजनल ऋतु आधारित विंड और स्थानीय पवनें तीनों आती हैं। और ये किसका भाग है? आप कहोगे सर ये तो वायुमंडल का भाग है। ये कौन सी घटना है आपकी? वायुमंडलीय घटना है। तो जाहिर सी बात है, एक्वेटिक होता तो सुनामी कह लो भाई, सुनामी की बात होती, टेरेस्ट्रियल में भूकंप होता नहीं, फिर इरोजन होता, अपरदन, ये सब। बायोलॉजिकल में रासायनिक केमिकल वेपन्स या वायरस वायरस बना दिया, ये सब चीज़ें। तो आंसर क्या था? ऑप्शन ए। क्या था? ऑप्शन ए, वायुमंडलीय। तो जिसने भी आंसर क्या दिया है, जिसने भी आंसर दिया है ऑप्शन ए, वो बिल्कुल आपके सही है। तो आंसर क्या था? ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। चलिए अगले क्वेश्चन पे, in which of the following state is the Nanda Devi biosphere reserve is situated? आपको बताना है निम्नलिखित में से किस राज्य में नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है। तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व कहें या नंदा देवी, नंदा देवी नेशनल पार्क कहें। अगला फूलों की घाटी कहें, कौन सी? फूलों की घाटी national park, valley of flowers की बात करें या जिम कॉर्बेट की बात करें, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की बात करें, राजा जी नेशनल पार्क की बात करें, तो ये सब कहाँ कहोगे? ये सब आपके उत्तराखंड में। कहाँ है आपके? उत्तराखंड में है। तो जिसने भी आंसर क्या दिया होगा, जिसने भी आंसर दिया उत्तराखंड का, उत्तराखंड, वो बिल्कुल आपके सही है। तो आंसर क्या होना चाहिए था? इसका सही उत्तर होना चाहिए था ऑप्शन सी उत्तराखंड। उत्तर प्रदेश में दूधवा, कौन सा आपका? दूधवा नेशनल पार्क। बिहार में वाल्मीकि, कौन सा? वाल्मीकि। उड़ीसा में सिमलीपाल, सिमलीपाल, ठीक है, और भीतरकनिका नेशनल पार्क, ठीक है, ये कहाँ है आपके? उड़ीसा में। तो जिसने भी आंसर क्या दिया था कि नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व, और नंदा देवी तो आज एक यूनेस्को नेचुरल हेरिटेज साइट है, क्या आपकी नेचुरल हेरिटेज साइट है, ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर क्या देना था? ऑप्शन सी। क्या देना था? ऑप्शन सी, उत्तराखंड में आपका स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की बारी। अगला क्वेश्चन है, which one of the following proportion of area of the country was targeted to be under forest, ठीक है, in forest policy of India. तो भारत की वन नीति में देश के क्षेत्रफल के निम्नलिखित अनुपात में से किस एक को वन के अंतर्गत रखने का लक्ष्य रखा गया था? तो अगर आप देखोगे तो कितना प्रतिशत भारतीय क्षेत्रफल का लगभग 33 प्रतिशत, कितना? 33 प्रतिशत एरिया वन के अधीन होना चाहिए। 2021 की जो वन है, वन संपदा है, आप इसके तहत देखोगे तो लगभग लगभग 24.5 कह लो या अप्रोक्स 25 प्रतिशत भूभाग वन वृक्ष आच्छादित है।
क्या है? आच्छादित है। तो लक्ष्य कितना रखा गया है? तो 33 परसेंट, तैंतीस प्रतिशत का लक्ष्य रखा गया है। तो जिसने भी आंसर क्या दिया कि वन संपदा के तहत 33 प्रतिशत हिस्से पे क्या होना चाहिए, फॉरेस्ट होना चाहिए, वो बिल्कुल आपके सही है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर था। चलिए अगला question, in which of the following state in India do we find AS type of climate as per the Koppen's classification. ठीक है, तो अगर बात करें कोपेन की, तो कोपेन ने कोपेन ने मोटे तौर पे जलवायु को ताप व वर्षण के आधार पर क्लासिफाई किया है। किसके? वर्षण। आप देखोगे ए बी सी, ठीक है, D, A B C D E और उसके बाद एच की बारी आती है। बी किस पर आधारित है? जो बी है वो आपका रेनफॉल, वर्षण पर आधारित है, बाकी सारे टेम्परेचर बेस है। क्या आपके टेम्परेचर बेस, ये भी एग्जाम में आता है। और भारतीय जलवायु को, भारतीय जलवायु को कोपेन ने आठ भागों में बांटा है, आठ भागों में बांटा है भारतीय जलवायु को। ठीक है, तो इसमें A M W monsoon with short dry season, ठीक है, तो आप देखोगे बहुत छोटा ड्राई सीजन कहीं आता है तो वो मालाबार तट पे आता है। ठीक है, A S monsoon with dry summer, तो आप देखोगे जब पूरे भारत में बारिश होती है तो जो ये मालाबार तट है ना, कौन सा, कोंकण, क्या नाम है, सॉरी, ये आपका कोरोमंडल, कोरोमंडल तट है। ये कौन सा आपका कोरोमंडल जो तट है, यहाँ पे बारिश नहीं होती। जब रिट्रेटिंग मानसून होता है, क्या होता है, रिट्रेटिंग, जब मानसून वापस लौटता है, आप देखोगे इस कोरोमंडल तट पे बारिश होगी या आपके चेन्नई में बाढ़ आएगी। क्या आएगी? बाढ़ आएगी। कहाँ पे? चेन्नई में। ठीक है, ये आप देखोगे। तो जाहिर सी बात है मानसून विद ड्राई समर, तो मानसून तो है और समर क्या है आपका ड्राई है। ऐसी जलवायु आपको कहाँ मिलेगी? तो कोरोमंडल तट पर देखने को मिलेगी। तो जिसने भी आंसर क्या दिया on Coromandel coast, option C, क्या दिया? ऑप्शन सी, वो बिल्कुल आपके सही है। ठीक है, केरल और कर्नाटक के तटीय में कैसा है? एएस है। कौन सा आपका? एएस है। ठीक है, A W tropical savanna, tropical savanna most of the peninsular, ये जितना भी आपका पेनिनसुलर इंडिया है तो ये क्या है आपका ट्रॉपिकल सवाना टाइप का है। ठीक है, B S W semi arid steppe type की, जहां पे बारिश कम हो, वर्षण कम हो। ठीक है, C W G monsoon with dry winter, ठीक है, मानसून विद ड्राई विंटर यानी विंटर में बारिश कम हो। तो आप देखोगे कि जितना भी आपका, ठीक है, ये जो पोर्शन है, ठीक है, यहाँ पे क्या देखोगे, जो प्लेन आपका इंडिया गंगेटिक प्लेन, यहाँ पे विंटर में बारिश उतनी ज़्यादा नहीं होती। DFC cold humid winter with the short summer, ठीक है, तो ये जितने भी आपके पहाड़ी इलाके अरुणाचल प्रदेश वाला वो डीएफएससी है। और ई आपके पोलर टाइप, जो आपके पहाड़ी इलाके बहुत ऊंचे ऊंचे, वहाँ पे पोलर टाइप की जलवायु मिलेगी। तो ए एस यानी शॉर्ट आपका ड्राई समर जो आपका मानसून है वो कहाँ है आपका, कोरोमंडल तट में है। तो इसका आंसर क्या था, ऑप्शन सी। तो जिसने भी आंसर क्या लगाया, ऑप्शन सी लगाया, क्या लगाया, ऑप्शन सी लगाया, वो बिल्कुल आपके सही थे। चल अगले क्वेश्चन पे चलिए। तो ये भी याद रखना है, कोपेन ने भारतीय जलवायु को कितने क्षेत्रों में बांटा है, तो कोपेन के हिसाब से भारतीय जलवायु को आठ भागों में बांटा जा सकता है। मोटे तौर पे आप पांच देखोगे, A B C D E और एच आपके हाइट के आधार पे है, किसके, हाइट, ऊंचाई के आधार पे, हाइट के आधार पे है। और बी आपका वर्षण प्रेसिपिटेशन के आधार पे है, बाकी A C D E on the basis of temperature, तापमान के आधार पे, ठीक है। चलिए अगला question, which one of the following mineral is known as boron diamond, ठीक है, आपको बताना है ब्राउन डायमंड, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भूरा हीरे के रूप में जाना जाता है, लोहा, ग्रेनाइट, मैग्नीज, माइका। तो लोहा तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। लोहा कैसा होता है, तो आपने सुना होगा कि श्याम अयस्क बोलते हैं, काला धातु बोलते हैं, तो भूरा तो बिल्कुल नहीं है। तो बचा कौन सा, लिग्नाइट। कौन सा बना, लिग्नाइट। तो आप देखोगे लिग्नाइट, कोयले को, कोयला आपका ब्लैक डायमंड है, क्या आपका B L A, B L S C K diamond है, ठीक है, ब्लैक डायमंड। तो जाहिर सी बात है जो आपका लिग्नाइट है ये कोयले का ही प्रकार है, आता ना आपका एंथ्रासाइट सबसे अच्छा, ब्यूटीमिनस दूसरे नंबर पे, फिर लिग्नाइट कोयले का जो तीसरा टाइप होता है, चौथा आपका कौन सा होता है, तो चौथा आपका, ठीक है, पी आपका सुना होगा, ठीक है, एंथ्रासाइट, बिट्यूमिनस, लिग्नाइट, और फिर आपका, ठीक है, चौथा जो होता है जिसमें कोयले की मात्रा, ठीक है, बहुत कम होती है, कार्बन की मात्रा, पीट बोलते हैं आई थिंक सो, ठीक है। तो ये आपका लिग्नाइट तीसरे प्रकार का है। तो ये कैसा होता है, भूरे रंग के होता है, कैसा है, भूरा। भारत में तमिलनाडु में, तमिलनाडु में नवेली क्षेत्र है जहां पे लिग्नाइट प्रचुर मात्रा मिलता है। क्या मिलता है, लिग्नाइट। और वह नवेली में जो थर्मल पावर प्लांट है वो लिग्नाइट पे बेस्ड है। तो जाहिर सी बात है लिग्नाइट को क्या बोलोगे, भूरा डायमंड बोलोगे। क्या बोलोगे, भूरा डायमंड बोलोगे। तो जिसने भी आंसर क्या लिखा, जिसने भी आंसर लिखा ऑप्शन बी, क्या लिखा है, ऑप्शन बी, वो बिल्कुल आपके सही है। तो आंसर क्या था, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर था। चलिए अगला क्वेश्चन, The earliest iron and steel company to be established in India. तो आपको बताना है भारत में स्थापित होने वाली सबसे पहली आयरन स्टील कंपनी कौन सी थी। बहुत इजी क्वेश्चन है। आप देखोगे 1907 में जमशेद जी टाटा ने, ठीक है, जमशेदपुर में यानी टाटा नगर में किसकी स्थापना की? तो टिस्को। किसकी? टाटा आयरन स्टील कंपनी आपकी टिस्को की स्थापना है। तो भारत में सबसे पुरानी कोई आयरन इंडस्ट्री है तो 1907 में बनी थी टिस्को। कौन बनी थी आपकी? टिस्को। तो जिसने भी आंसर क्या दिया? ऑप्शन बी दिया। क्या दिया? ऑप्शन बी दिया, वो बिल्कुल आपके सही है। तो इसका सही उत्तर क्या था? ऑप्शन बी इसका सही उत्तर था। चलें आगे, बहुत बढ़िया। तो अपने दोस्तों के बीच में क्लास को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। हम केवल यहाँ पे 25 ही क्वेश्चन नहीं करते, हम 25 के साथ वो सारे क्वेश्चन कर लेते हैं जिनका आने वाले एग्जाम में सीधा ताल्लुक है, और आप देखोगे ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल अपने दोस्तों के बीच में क्लास को शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा टाइम पे, ठीक है, क्या करिए, क्लासेस का लुत्फ उठाए। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और आपकी सफलता ही हमारा मात्रक है, क्योंकि रिजल्ट तो कौन देगा, Result Guru ही देगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला है the president give his resignation. आपको बताना है राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसे देता है। पॉलिटिकल क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। चीफ जस्टिस को देगा, पार्लियामेंट को देगा, वाइस प्रेसिडेंट को देगा या प्राइम मिनिस्टर को देगा। तो आपने पढ़ा होगा कि राष्ट्रपति, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है। ये किसे देता है? उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति ये सूचना किसे देंगे? तो उपराष्ट्रपति यह सूचना लोकसभा अध्यक्ष को देंगे। और जब लोकसभा अध्यक्ष सदन के अंदर पढ़कर सुना देंगे, क्या कर देंगे? पढ़कर सुना देंगे, तो उनका रेजिग्नेशन स्वीकार माना जाएगा। क्या माना जाएगा? रेजिग्नेशन स्वीकार माना जाएगा। तो राष्ट्रपति त्यागपत्र कैसे देगा? तो राष्ट्रपति त्यागपत्र अपना रेजिग्नेशन उपराष्ट्रपति को देगा। किसे देगा? उपराष्ट्रपति। और उपराष्ट्रपति अपने त्यागपत्र किसे देता है? तो वो राष्ट्रपति को देता है। वो किसे देता है? राष्ट्रपति। यानी एक दूसरे को त्यागपत्र देकर ये अपने पद से मुक्त हो सकती हैं, ठीक है। और प्रधानमंत्री त्यागपत्र किसे देता है? ये राष्ट्रपति को देता है। मुख्य न्यायाधीश ये भी आपके राष्ट्रपति को देता है, ठीक है, ठीक, किसे देता है आपके? और लोकसभा अध्यक्ष किसे देता है? लोकसभा अध्यक्ष किसे देता है? ये लोकसभा के उपाध्यक्ष को।
लोकसभा के उपाध्यक्ष को देंगे। तो ये भी एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन आता है, तो याद रखिएगा। तो आंसर क्या था? इसका आंसर था वाइस प्रेसिडेंट। क्या था? वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति। के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को त्यागपत्र देते हैं। तो जिसने भी आंसर क्या दिया, आंसर दिया ऑप्शन सी, वो बिल्कुल आपके सही थे। चलिए अगला question, the chief minister of union territories where such a setup exist is appointed by. आपको बताना है केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री जहां इस तरह की व्यवस्था मौजूदा द्वारा नियुक्त किया जाता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर, विधानमंडल बहुमत दल, राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। तो केंद्र शासित प्रदेश में, केंद्र शासित प्रदेश में चाहे आपके उपराज्यपाल की नियुक्ति हो, उप राज्यपाल की नियुक्ति हो, मुख्यमंत्री की नियुक्ति हो, मंत्री परिषद की नियुक्ति हो, मंत्री परिषद की नियुक्ति हो, ये सभी राष्ट्रपति के द्वारा होते हैं। किसके द्वारा होंगे? राष्ट्रपति के द्वारा होते हैं। ठीक है, तो जाहिर सी बात है इसका आंसर क्या देते? इसका आंसर देते ऑप्शन सी, मिस्टर प्रेसिडेंट। कौन देगा? आंसर सी, राष्ट्रपति के द्वारा होगा। तो जिसने भी आंसर क्या दिया है, ऑप्शन सी लगाया है, वो बिल्कुल आपके सही है। ठीक है, चलें आगे। चलिए अगले क्वेश्चन की बारी। Who among the following enjoy the rank of cabinet minister of the Indian Union? आपको बताना है निम्नलिखित में भारतीय संघ के कैबिनेट मंत्री का दर्जा किसे प्राप्त है? इनमें से किसी को नहीं है। Deputy chairman of the NITI commission, deputy chairman of the Rajya Sabha, secretary of the government of India. तो आप देखोगे, ठीक है, मंत्री तीन प्रकार के होते हैं। मंत्री कितने प्रकार के होते हैं? There are three types of minister. एक होता है कैबिनेट मंत्री, कैबिनेट, फिर होता है आपका राज्य मंत्री, और फिर होता है आपका उपमंत्री। जो देश का नीति निर्माता होता है, देश का नीति निर्माता जिसे कहा जाता है, वो होता है आपके कैबिनेट रैंक मिनिस्टर। और आप देखोगे जो नीति आयोग का, किसका? नीति आयोग का डिप्टी चेयरमैन है, क्या है? नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष है उन्हें कैबिनेट रैंक के मंत्री का दर्जा प्राप्त है। यानी उन्हें जो सहूलियत मिलेंगी, उन्हें जो शक्तियां मिलेंगी, उन्हें जो वेतन भत्ते मिलेंगे, वो किसके बराबर मिलेंगे? वो कैबिनेट मंत्री के बराबर मिलेंगे। किसके? कैबिनेट मंत्री के बराबर। हाँ जी, नीति आयोग का गठन बताओ, नीति आयोग का गठन, ठीक, तो आप देखोगे नीति आयोग का गठन किसका? नीति आयोग का गठन पहली जनवरी पहली जनवरी 2015 को किसके द्वारा? मोदी सरकार के द्वारा, यानी प्रधानमंत्री मोदी सरकार के द्वारा। और इसने किसका स्थान लिया? इसने योजना आयोग का स्थान लिया। किसका? योजना आयोग का स्थान लिया। चेयरमैन कौन होता है जी? तो इसके भी चेयरमैन आपके प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री होंगे। क्या होंगे? प्रधानमंत्री। डिप्टी चेयरमैन कौन है? डिप्टी चेयरमैन तो आप देखोगे आ, सुमन सुमन बेरी साहब इसके क्या आपके डिप्टी चेयरमैन, तो मिस्टर सुमन बेरी, ठीक है। अगर सीईओ की बात करें, किसकी? सीईओ की बात करें कि नीति आयोग के सीईओ कौन है आपके, तो आपके परमेश्वरम अय्यर, परमेश्वरम अय्यर। आने वाले एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, परमेश्वरम अय्यर। तो ये तीन नाम तो आप बिल्कुल याद रखना। किसमें नीति आयोग के चेयरमैन कौन होता है? प्रधानमंत्री होते हैं। डिप्टी चेयरमैन सुमन बेरी साहब है, और परमेश्वरम अय्यर क्या है आपके? तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है। क्या आपके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है? बात समझ में आई? चलिए अगले क्वेश्चन की बारी। अगला क्वेश्चन है आपका, a person who is not a member of parliament can be appointed as a minister by the president for the maximum period of. अगर कोई व्यक्ति, ठीक है, संसद का सदस्य नहीं है, वो फिर भी मंत्री नियुक्त हो सकता है, फिर भी मंत्री नियुक्त हो सकता है राष्ट्रपति के द्वारा, तो कितने महीने तक पद पर रहेगा? ठीक है, आर्टिकल 75 पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा आपने? आर्टिकल 75, मंत्रियों की नियुक्ति, मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पे, प्रधानमंत्री की सलाह पे, किसकी सलाह पे? आर्टिकल 75 में आपने पढ़ा होगा मंत्रियों की नियुक्ति, आर्टिकल 75 है, मंत्री की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पे राष्ट्रपति के द्वारा। किसके द्वारा होती है? राष्ट्रपति। मंत्री कौन बन सकता है? तो आपने पढ़ा होगा कोई भी व्यक्ति मंत्री बन सकता है, कोई भी व्यक्ति मंत्री बन सकता है। उसके लिए क्या शर्त है? ठीक है, किसी ना किसी सदन का, किसी भी सदन का सदस्य होना चाहिए, चाहे आपका लोकसभा का हो या राज्यसभा का हो। यानी मंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु, मंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी हो जाएगी? 25 वर्ष। कितनी हो जाएगी? 25 वर्ष, क्योंकि लोकसभा के सदस्य कितने हुए? 25 के एज में बन सकते हो। अगर आप नहीं हो तो 6 माह का समय रहता है, 6 माह के भीतर के भीतर सदस्य बन जाए। कितने माह के भीतर? 6 माह के भीतर सदस्य बन जाए। तो जाहिर सी बात है 6 महीने, कितना? 6 मंथ। और अगर आप सोचो कि मैं एक बार मंत्री बन जाऊं और 6 महीने से पहले रिजाइन कर दूं, फिर दोबारा मंत्री बन जाऊं, तो ऐसा नहीं होगा। ठीक है, अगली बार आप मंत्री तभी बनेंगे जब आप सदन के सदस्य होंगे, ऐसा सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट कहती है। तो आप बिना किसी हाउस के सदस्य रहे आप 6 महीने तक मंत्री पद का क्या कर सकते हैं? लाभ ले सकते हैं, इसका फायदा उठा सकते हैं। बात समझ में आई? तो आंसर क्या था? ऑप्शन डी, जिसने भी लिखा 6 मंथ, वो बिल्कुल आपके सही थे। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर था। चलिए अगला question, when can a president use his discretion, discretion in appointing the prime minister? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति में राष्ट्रपति अपने विवेक का प्रयोग कब कर सकता है? ठीक है, तो विवेक का मतलब, विवेक का मतलब है अपनी बुद्धि का। वैसे आपने आर्टिकल पढ़ा होगा, आर्टिकल 73 की एक आर्टिकल पढ़ा होगा ना, आर्टिकल 70 कौन सा, तो पॉलिटी में एक आर्टिकल पढ़ते हो आर्टिकल 74 कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए मंत्री परिषद होता है। राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए क्या होगा? एक मंत्री परिषद होगा। ठीक, और इस मंत्री परिषद का मुखिया कौन होता है? इस मंत्री परिषद का जो मुखिया होता है वो आपके राष्ट्रपति होते हैं, सॉरी प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। ये आपने पढ़ा होगा। यानी राष्ट्रपति को कोई भी काम करना है तो उस कंडीशन में अपने विवेक का प्रयोग नहीं करना है, कैबिनेट जो कहेगी उसके आधार पे करना है। ठीक है, अब जब किसी भी, जब चुनाव होते हैं, क्या हो, चुनाव हो, और किसी भी पार्टी को, किसी भी पार्टी के पास बहुमत नहीं है, क्या नहीं है, बहुमत नहीं है, तब राष्ट्रपति, तब राष्ट्रपति अपने विवेक का प्रयोग कर सकता है। अपने विवेक का प्रयोग करके जिसे चाहे उसे क्या नियुक्त कर सकता है, उसे प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकता है और कह सकता है कि आप बहुमत इतने दिनों में सिद्ध कर दे। ठीक है, ऐसा सबसे पहले 1979 में किसने किया था? नीलम संजीव रेड्डी ने।
किसने किया था? नीलम संजीव रेड्डी ने 1979 में किया था, जब चौधरी चरण सिंह को, चौधरी चरण सिंह को क्या बनाया था? देश का पीएम बनाया था। ठीक है, तो अगर आपसे पूछे कि सबसे पहले किस राष्ट्रपति ने अपने विवेक का प्रयोग किया है, तो क्या कहोगे? नीलम संजीव रेड्डी ने चौधरी चरण सिंह को प्रधानमंत्री बनाने के लिए अपने विवेक का प्रयोग किया था। तो when no political party enjoy a clear majority into the Lok Sabha, in that condition president can use his discretion power, या आप कह सकते हो जब किसी भी पार्टी को, ठीक है, लोकसभा में बहुमत प्राप्त नहीं है, तब राष्ट्रपति अपने विवेक का प्रयोग करके किसी को भी क्या कर सकते हैं, तो प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकते हैं। और आर्टिकल 361 के तहत इन्हें आप कोर्ट में इसके लिए सम्मन नहीं कर सकते, ठीक है। तो राष्ट्रपति अपने पद पर रहते हुए अगर कोई भी काम करते हैं तो उन्हें उसके लिए कोर्ट में सम्मन नहीं किया जा सकता। तो जिसने भी आंसर क्या दिया, ऑप्शन ए आंसर लगाया है, वो बिल्कुल आपके सही है। ठीक, ये थे आज के बेहतरीन 25 क्वेश्चन। ठीक, कल फिर आपसे मुलाकात होगी इसी तरह से बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ। देखते रहिए Result Guru और अपने रिजल्ट को बेहतर बनाते रहिए। मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत, धन्यवाद।